गुजरात महराष्ट के साथ साथ दादरा नगर हवली में भी लगातार तेज बारिस होने के कारण खानवेल विस्तार में गुरुवार के दिन बार जैसे हालात बन गए थे तेज बारिस और अचानक नदियों और छोटे बड़े खारियों में जलस्तर बढ़ गया जिसके कारण कई लोग अलग-अलग विस्तार में बार गरस्त हो गए इस आलम में कई लोगों के घर बह जाने की जानकारी भी सुत्रों से प्राप्त हो रही है बताया जा रहा है कि खानवेल विस्तार के तलावली, चोड़ा, भगत पाड़ा, रुदाना और चिस्दा मांदोनी में बार ने कई परिवारों के घरों को अपने सिकंजे में ले लिया दाना प्रसासन इन पहिस्थितियों में काफी मसकत करते दिखाई दे रहे हैं आज पानी का अस्तर कम होने के बाद दाना के नेताओं ने प्रसासन के साथ मिलकर बार प्रभावित छेत्रों का दोरा किया और बार प्रभावित परिवारों को भोजन पेकेज, कपड़े और कंबल भी प्रदान किये फिलहाल बाड गरस्ट परिवारों को दानह प्रसासन की ओर से सुरक्षी दस्थान पर ले जाया गया है जहाँ पर उन सब के लिए उत्तम व्यवस्था भी किया गया है बाड प्रभावित छेत्रों का जायजा लेने के लिए दानह समाहरता भानुप्रभा जिला पंचात सीयो अपुरुसर्मा जिला पंचात अध्यक्स नगरपाली का अध्यक्स भाजपानेता एडवोकेट सनी भिमराय अन्नेता पहुँचे भाजपानेता सनी भिमराय ने बाड पिरित परिवारों को मुआवजा देकर राहत दिलाने की मांग दानह समाहरता के साथ की है